अमीर कौन नहीं बनना चाहता? रात दिन सोते जागते हर व्यक्ति के मन में यह ख्याल जरूर आता होगा कि वह करोड़पति क्यों नहीं है। वह भी उतनी ही तो मेहनत करता है जितना दूसरा व्यक्ति। बावजूद इसके वह हमेशा पैसे की तंगी से जूझता रहता है। यहां एक बात ध्यान देने वाली है कि हम जिससे अपनी तुलना कर रहे हैं, क्या हमने कभी उसका मूल्यांकन किया है? क्या आप भी उस व्यक्ति की तरह सोचते हैं और उसकी तरह जोखिम उठाने को तैयार हैं? अगर ऐसा है तो आप भी जल्द से जल्द अमीर बन सकते हैं। खुद पर निवेश करें, सुधार करते रहें। अपने आसपास के लोगों का मूल्यांकन करेंगे तो पाएंगे कि जितने भी सफल लोग हैं वे खुद में सुधार करना कभी बंद नहीं करते। सुधार के लिए वे समय, पैसा, ऊर्जा का निवेश करते हैं। अगर आप भी सफल और अमीर बनना चाहते हैं तो आपको भी खुद पर निवेश करना पड़ेगा और सुधार करते रहना पड़ेगा। एक लक्ष्य बनाएं, बाकी का निवेश करें। अमीर बनने के लिए सबसे जरूरी है कि आप छोटे-छोटे लक्ष्य बनाएं। अगर आपने एक दिन में 100 या 1000 रुपये कमाने का लक्ष्य बना लिया है तो इस लक्ष्य को किसी भी हाल में पूरा करिए। 100 या 1000 रुपये के ऊपर आपको जितना भी मिलता है उसे आप निवेश कर दें। बाकी आपने अपने निर्धारित लक्ष्य के तहत जो भी कमाया था उसकी आप सेविंग कर सकते हैं। खुद के लिए नहीं, लोगों के बारे में सोचें। अमीर बनने के लिए सबसे जरूरी है कि आप दूसरों की सेवा के बारे में सोचें। यह ध्यान दें कि लोगों को किस समय क्या जरूरत है, उनकी आवश्यकता किस चीज से पूरी की जा सकती है। जब आज यह सोच लेंगे तो आप एक आविष्कारक बन जाएंगे। यह सोच आपको एक ऐसा उत्पाद बनाने में मदद करेगी जो वर्तमान बाजार में ट्रेंडिंग में होगा। लोगों की जरूरत की चीज बाजार में हाथों हाथ बिकेगी और आप एक सफल व्यवसायी बन जाएंगे। स्टार्टअप से जुड़े, निवेश प्राप्त करें। एप्पल, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट जैसी कंपनियों के नाम कौन नहीं जानता। ये सभी एक स्टार्टअप थे। ये अन्य स्टार्टअप से जुड़े, निवेश प्राप्त किया और आज एक बड़ी कंपनी के रूप में खड़े हो गए। अगर आपके पास कोई विचार है तो आप भी स्टार्टअप शुरू कर सकते हैं। हालांकि आप पहले अन्य स्टार्टअप पर निवेश करें। अगर वे कंपनियां चलती हैं तो आपके लिए फायदे का सौदा होगा। जोखिम से न डरें, संपत्ति का विकास करें। करोड़पति बनने की राह में सबसे बड़ा रोड़ा यही होता है कि आप कितना जोखिम ले सकते हैं। अगर आपको अमीर बनना है तो रिस्क तो लेना ही होगा। हालांकि यह आपको तय करना होगा कि आप जोखिम किस क्षेत्र में ले रहे हो। इस क्षेत्र में सबसे अच्छा जोखिम संपत्ति पर निवेश है। आप एक संपत्ति लीजिए, उसका विकास करिए और बेच दीजिए। इससे आपकी पूंजी बढ़ेगी। हां, इस दौरान आपको संपत्ति का चयन सूझबूझ के साथ करना होगा। शेयरों में लंबे समय के लिए निवेश करें। यदि आप शेयर मार्केट में लंबे समय के लिए निवेश कर सकते हैं तो अवश्य करिए।
यह आपके लिए फायदे का सौदा साबित हो सकता है। हालांकि यह शेयर का चयन बहुत ही सूझबूझ के साथ करना होगा। कई छोटे निवेशक शेयर की गिरावट से निराश हो जाते हैं, लेकिन लंबी अवधि में किया गया निवेश फायदेमंद साबित हो सकता है। काम शुरू करें और बेच दें। हाल के वर्षों में कितने ही सारे स्टार्टअप ने सफलता हासिल की है। अगर आप भी बाजार में एक नई दृष्टिकोण के साथ आते हैं तो आपको भी बेहतर रिटर्न प्राप्त हो सकते हैं। हालांकि अगर आप अपने स्टार्टअप को बहुत आगे तक नहीं ले जा सकते तो इसे शुरू करने के बाद आप इसे बेच भी सकते हैं, लेकिन अगर आप इसे दूर तक ले जा सकते हैं तो संभव है कि आपको एक बेहतर रिटर्न जरूर मिलेगा। अपने कौशल के अनुसार काम का चुनाव करें। बहुत से लोग अपने कौशल के अनुरूप काम का चुनाव नहीं करते। ऐसे में न तो वे सफल बन पाते हैं और न ही संतुष्ट हो पाते हैं। इसलिए आपको अपने कौशल के अनुरूप ही काम का चुनाव करना चाहिए। हो सकता है कि ऐसा करने के लिए आपको शून्य से शुरू करना पड़े, लोगों का विरोध झेलना पड़े, लेकिन एक बात तो तय है कि अगर आप अपनी इच्छा का काम शुरू करते हैं तो सफल और अमीर जरूर बनेंगे। खर्च का हिसाब रखें और कटौती करें। अमीर बनने की राह में सबसे बड़ी समस्या आती है आपका खर्चा। अगर आप जेब से ज्यादा खर्चा करते हैं तो आप अमीर नहीं बन सकते। ज्यादातर अमीर आदमी अपने खर्चे को सीमित करते हैं और पैसे को बचाकर उसे निवेश करते हैं। इसके लिए आपको अपने खर्च का प्रतिदिन का हिसाब रखना होगा। इसके लिए आप मोबाइल फोन, एक्सेल सीट का सहारा ले सकते हैं। बचत करना सीखें। अमीर बनने के लिए आपको बचत करना सीखना होगा। आपको यह निर्धारित करना होगा कि आप किन तरीकों से बचत कर सकते हैं। ज्यादा से ज्यादा बचाने की कोशिश करें और अपने बैंक खातों में इसे जमा कर दें। यहां एक और चीज है कि आम एक नियमित अंतराल के बाद अपनी बचत को 1% बढ़ाते रहें। सोच समझकर ही करें निवेश। आपका एक गलत निवेश आपकी बड़ी बचत को खत्म कर सकता है। इसलिए आप जो भी निवेश करने जा रहे हों उसके बारे में तसल्ली कर दें। विशेषज्ञों से राय मशवरा जरूर करें जिससे आपके निवेश का आपको बेहतर रिटर्न मिल सके। अनुशासित जीवन शैली अपनाएं। अगर आप अपने जीवन में सफलता और सम्मान प्राप्त करना चाहते हैं तो चाणक्य के अनुसार आपको अनुशासित जीवन शैली का पालन करना चाहिए। उनके अनुसार वही इंसान अपने जीवन में सफल होता है जो हर एक काम को अनुशासन के साथ पूरा करता है और समय को महत्व देता है। किसी एक चीज को किसी से बेहतर करने को अपना लक्ष्य बनाएं, उस पर काम करें, उसे सीखें, अभ्यास करें, उसका मूल्यांकन करें और उसे परिष्कृत करें। आप पाएंगे कि महेंद्र सिंह धोनी व विराट कोहली जैसे अधिकांश खेल खिलाड़ी या मनोरंजन करने वाले करोड़पति हैं, और ऐसा इसलिए है क्योंकि वे अपने कौशल का पूरी तरह से उपयोग कर रहे हैं।
यदि कोई ऐसी चीज है जिसमें आप अच्छे हैं तो संभावना है कि आप उससे काफी रिटर्न प्राप्त कर सकते हैं। पैसों पर ध्यान देने की बजाय अपने गोल्स पर ध्यान दें। अगर आपको पता है कि आप क्या करने चाहते हैं तो संजीदगी और अनुशासन के साथ उसे करने में जुट जाएं। आप अपने खर्चे कम कर सकते हैं या अपनी आमदनी बढ़ाने के जरिए ढूंढ सकते हैं, लेकिन इन सब के बीच आपको अपने करोड़पति बनने के गोल को नहीं भूलना है। ऐसा काम करें जो आपको पसंद हो। अगर आप सिर्फ इसलिए खुद का कारोबार कर रहे हैं क्योंकि आपको ऑन ऑर्डर लेना पसंद नहीं है या दूसरी जगह अच्छे पैसे नहीं मिल रहे हैं, तो आपके कामयाब होने के चांस बहुत कम हैं। इसकी बजाय कोई ऐसा काम करें जो आपको पसंद हो और आपका पैशन हो। कामयाब इंसान बनने के लिए आपको सपने देखने चाहिए और जीवन में लक्ष्य बनाने चाहिए जिन्हें पूरा करने पर आपको खुशी मिले। खुद से करोड़पति बने लोगों की महत्वाकांक्षाएं होती हैं और उन्हें पाने के लिए वो जोखिम उठाते हैं। ज्यादातर आम आदमी जहां अपने रूटीन से खुश हैं, करोड़पति इंसान बड़े सपने देखता है और उन्हें पूरा करने में जुट जाता है। बड़े सपने देखें और तय करें कि अपने जीवन से आपको किन चीजों को हटाना है और आने वाले सालों में आप खुद को कहां देखना चाहते हैं। सोच समझकर जोखिम लें और विफलता से ना घबराएं। बिना रिस्क लिए कोई बड़ा नहीं बनता। आम आदमी जहां बहुत ज्यादा रिस्क लेने से परहेज करता है, करोड़पति सेफ खेलने से परहेज करते हैं और सही मौका देखकर सही दांव लगाते हैं। करोड़पति बनने के लिए चीजों को ध्यान में रखकर और सोच समझकर रिस्क लेना चाहिए। ये तय करने के लिए कि आपको रिस्क लेना चाहिए या नहीं, ये सोचिए कि किसी भी कंडीशन में सबसे ज्यादा बुरा क्या हो सकता है। सभी तरह की कॉस्ट और रिवॉर्ड्स को जांचने के बाद ही कोई जोखिम भरा फैसला लें। अगर पहले से ही सबसे बुरी चीजों को ध्यान में रखकर कर चलेंगे तो आप खराब स्थिति को झेल पाएंगे। और हां, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।